नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं SSC CGL के एडमिट कार्ड स्टेटस के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से आपको SSC CGL का एडमिट कार्ड स्टेटस चेक करना है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको SSC CGL का एडमिट कार्ड स्टेटस चेक करना है। तो आपको बता दें, एडमिट कार्ड स्टेटस चेक करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है Education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है Education India live dot com. Google में ये सर्च करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर वाले वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जैसे आप थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो देख पाएंगे SSC CGL Admit Card 2023। आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे SSC CGL application status 2023 direct link. इधर हमने रीजन का नाम दे दिया है और उसी के सामने एप्लीकेशन स्टेटस चेक करने का लिंक दे दिया है। तो आपको क्या करना है, आपको अपने रीजन के सामने लिखे हुए क्लिक here पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे की ओर आना है और सबसे पहले अपनी रजिस्ट्रेशन आईडी फिल करनी है, यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर देने हैं। उसके बाद यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपको सेलेक्ट सिटी पर क्लिक करना है और आपने जो भी एग्जामिनेशन सिटी के तौर पर पहली प्रेफरेंस फिल की थी उस सिटी को यहाँ से आपको क्या करना है, चूज कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, वेरीफाई ह्यूमन के अंदर आपको ये कैप्चा कोड फिल करना है और सर्च पर क्लिक करना है। सर्च पर क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने एडमिशन सर्टिफिकेट स्टेटस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जैसे आप थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो एग्जाम डेट चेक कर पाएंगे, शिफ्ट चेक कर पाएंगे, इसके साथ एग्जाम का टाइम चेक कर पाएंगे और सिटी ऑफ एग्जाम चेक कर पाएंगे। इसके अलावा जो आपका एडमिट कार्ड है वो आपके एग्जाम डेट से चार दिन पहले जारी किया जाएगा, जिसकी डेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। ये थी पूरी जानकारी SSC CGL के एडमिट कार्ड स्टेटस को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो का आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।